आज आपके सामने एक ऐसी अनोखी प्रेम कहानी पिता और बेटे की लेकर आई हूँ। आप सुनोगे तो आप हैरान हो जाओगे। जी हाँ, जापान में रहता है बेटा और हिंदुस्तान में रहता है पिता। कहानी को पूरा जानने के लिए आपको मेरे साथ वीडियो में अंत तक बने रहना होगा। कहानी भावुक कर देने वाली है। उस पिता की आंखों से बहते हुए पानी की कहानी है। नमस्कार, मैं mahakchoudhary आज आपके सामने फिर से एक जापान और हिंदुस्तान की सच्ची घटना। इस घटना में एक व्यक्ति होता है जिसका नाम होता है सुखपाल, जो कि घूमने के लिए बाहर जाता है और जब बाहर से वापस आता है तो एयरपोर्ट पर जापान की सुचाता नाम की सुचिता नाम की एक महिला लड़की से उसकी मुलाकात होती है और दोनों वहां पर मिलते हैं। जब सुखपाल उसे बताता है कि हमारा पंजाब है, अमृतसर है, वहाँ बहुत चीज़ें हैं देखने के लिए, गुरुद्वारा है, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो वैसे ही सचिता <clears throat> एक्साइटेड हो जाती है और वो उसके साथ आने के लिए तैयार हो जाती है। वो उसके साथ आती है और पूरा पंजाब घूमती है। पंजाब घूमने के बाद अब वो चली जाती है वापस। उसके बाद फिर से वो सुखपाल जाता है और बैंकॉक में वो फिर से मिलते हैं और बैंकॉक में वो दोनों अब की बार शादी कर लेते हैं। शादी करने के बाद वो जापान में रहने लगते हैं। लगातार दो साल वो साथ में रहे और दो साल में ही उनका एक बेटा होता है। सन दो हज़ार दो में उनकी शादी होती है और सन दो हज़ार तीन में तेरह फरवरी को वो एक नन्हे से बेटे को जन्म देती है। बेटा का जन्म हो जाता है, परिवार बहुत ही खुशमिजाज है, लेकिन किसी कारणों से हस्बैंड वाइफ में नहीं बनती है और उन दोनों की लड़ाई झगड़े इतने बढ़ते हैं कि वो प्यार से ही एक दूसरे से तलाक ले लेते हैं। और उस तलाक के बाद अब सुखपाल पंजाब में आकर रहने लगता है, अपने जो उनका जन्म स्थान था वहां पर रहता है। और उसके बाद फिर से एक और शादी उसकी होती है। उस शादी में जो उसकी पत्नी है उसका नाम है गुरविंदर कौर, जिसकी हाल फिलहाल एक बेटी है सोलह साल की, और जिसका अब वो जो बेटा है जो जापान में हुआ था सुचिता का, उसका नाम है रेन कहाथा। रेन कहाथा अब बड़ा हो चुका था, धीरे धीरे वो बड़ा हो रहा था। अपनी माँ से वो पूछता है कि मेरे पिता कौन हैं, कहाँ हैं। बार बार पूछने पर स्कूलिंग शिक्षा जब तक उसने पूरी की तब तक उसकी माँ ने सुचिता कहाथा ने उसे कुछ भी नहीं बताया। लेकिन रेन कहाथा कहाँ मानने वाला था, वो बार बार अपने पिता के बारे में पूछता था। वो पिता से बहुत ही मन ही मन प्यार करता था और अपनी माँ से कहता है कि मुझे अपने <clears throat> पिता के पास जाना है। और अब उसकी माँ उसे बता देती है कि तुम्हारे पिता पंजाब के अमृतसर में रहते हैं, वहाँ पर रहते हैं और हमारी जैसे जैसे मुलाकात हुई थी वो सारा वाक्यांश अपने बेटे को बताती है। बेटा ग्रेजुएशन में उसने एडमिशन लिया ही था, उसी के बाद वो निकल पड़ता है हिंदुस्तान में अपने पिता को ढूँढने के लिए। जब अपने पिता को वो ढूंढता है तो वो पंजाब आता है और पंजाब में उसे प्रॉपर एड्रेस नहीं पता था, तो उसने अपने पिता की एक फ़ोटो ली थी और उस फ़ोटो को सभी को दिखाता है। जब दिखाते दिखाते पहुंचता है वो फतेहगढ़ की एक सड़क पर, वहाँ पर कुछ लोग बैठे हुए थे, पंजाब में है। वहाँ पर उन लोगों को जब फ़ोटो दिखाया जाता है तो वो लोग उस रेन कहाता को ले जाकर सीधा सुखपाल के घर ले जाते हैं। सुखपाल शुरुआत में तो नहीं पहचानता है, लेकिन जब वो कहता है कि मैं आपका बेटा, जो कि मेरी मम्मी का नाम है सुचीता कहाता और जापान में मैं मेरी पढ़ाई हुई है, इतना वो कहता है और वो सुखपाल के आंखों से आंसू छलकने लगते हैं और वो दौड़कर अपने बेटे के गले लग जाता है। कहते हैं बेटा, बाप, पति, पत्नी, बहन, भाई, अगर सच्चे दिल से चाहो तो सीमा सरहदें कोई भी बीच में नहीं आ सकता। बिल्कुल वैसे ही जैसे यहाँ पर रेन कहाता अपने पिता सुखपाल सिंह को ढूंढता हुआ आ जाता है और दोनों पिता और बेटे गले लगकर खूब रोते हैं, खुशी होते हैं, खुशी के आंसू दोनों की आंखों में आते हैं। जैसे ही गुरविंदर जीत को ये पता चलता है तो वो भी काफ़ी खुश हो जाती है। हाँ, ये बात अलग है कि उनको पता नहीं था कि उनके पति का एक बेटा भी है, क्योंकि इस सुखविंदर जो गुरविंदर जीत थी उनके पास अभी सिर्फ एक बेटी ही थी जो कि 16 साल की हो चुकी और अब उनका परिवार पूरा हो गया, उन्हें उनका बेटा भी आ जाता है वहीं पर। उसे देखकर काफ़ी खुश होती हैं और इंटरव्यू में बताती हैं कि मुझे बहुत खुशी है, मुझे पता नहीं था लेकिन अब पता है, बहुत खुशी है मुझे। सुखविंदर जो है वो अपने बेटे को पूरा गांव घुमाता है और जो उसकी बहन है वो भी बहुत ही, उसका नाम है अवलीन पन्नू, वो बहुत ही खुश होती है। और खुशी की बात ये है जो रेन कहाता है वो अवलीन पन्नू से राखी वाले दिन मिलता है और अवलीन पन्नू उसे राखी बांधती है और कहती है कि जब अपना भाई होता है तो बहुत ही अलग खुशी होती है। मैं अब तक अपने चाचा ताऊ के बच्चों को राखी बांधती थी, खुशी तो थी लेकिन एक अपने भाई की खुशी अलग ही होती है। ये थी कहानी सुखपाल की और।
सचिता कहाता की, जो कि जापान की थी, जिसने शादी की और उसके बाद डिवोर्स ले लिया, लेकिन बेटा जिसने अपने पिता को नहीं छोड़ा और बेटे ने अपनी माँ से भी बात की और कहा, मम्मा आपको भी मिलना चाहिए पापा से, पापा किस हाल में हैं, कैसे हैं। तो उन सब की अब एक फैमिली की तरह दोनों परिवार हैं। बहुत ही खुशी मिली हमें इस कहानी को सुनकर और हमें लगा आप सबको बताना चाहिए कि जिसको मिलना होता है वो मिल ही जाता है, जैसे कि रेन कहाता और उसका पिता सुखपाल सिंह, इनको सीमा बॉर्डर कुछ भी नहीं रोक पाया। बहुत जल्द फिर से ऐसी ही एक सच्ची और भावुक भरी कहानी के साथ आपके सामने हाजिर होती हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।